Information Technology का Mobile Phone और Computer का जमाना है जी हैं और इसी जमाने में जादा तर जो couples हैं पती या पतनी हैं किसी और के साथ में बात करने लग जाते हैं अपने Mobile Phone पर, Facebook के माध्यम से, WhatsApp के माध्यम से, अलग-अलग तरीकों से अपने पती या पतनी को छोड़ कर किसी और से अगर बातचीत होनी शुरू हो जाए तो क्या आप इसे Extra Marital Affair में Consider करेंगे या अडल्ट्री में Consider करेंगे या नहीं इस प्रश्ण के लिए आपने बहुत सारे कमेंट मेंशन किये और इसका जवाब आपको इस वीडियो में देने की रहेगी मेरी कोशिश चलिए बात करते हैं इस विशेश मुद्दे पर आपका स्वागत है Legal Advise में आपने शुरूआत अशोग पांडे के साथ में की है want to intimate with you, sexual relation की बात हो नहीं लग जाए उन लोग के बीच में जो intimated relationship है उसके conversation लगातार बढ़ते जाएं और एक दूसरे को वीडियो कॉल करने शुरू कर दें या sex chatting तक मामला पहुँच जाए तो क्या ये adultery में consider होगा या नहीं? कानूनी तोर पर नहीं लेकिन ये फिर भी एक आधार बना देता है जिसमें पती या पतनी के पास अगर ऐसे evidence है कि उसका पती या पतनी इस तरीके के activity में involved है जहां वो किसी और महिला या पुरुष के साथ में बात कर रहा है और जो conversation है वो sexual है तो इस condition पर वो तलाक के लिए जा सकता है लेकिन adultery क ground नहीं बनेगा ये मानसिक प्रतार्णा का आधार बनेगा मानसिक प्रतार्णा क्यों mental cruelty क्यों इस वज़ा से क्योंकि कोई भी पती या पतनी ये नहीं चाहेगा कि उसका जो साथी है वो किसी और के साथ इस प्रकार से intimate conversation करे और अगर कर रहा है तो maybe वो physically involved नहीं है लेकिन उ opposite spouse से उसके लिए त्रासदी है ये परिशानी है इस वज़ा से mental cruelty में consider होगा और अगर आपके पास ऐसे सबूत हैं तो आप court के सामने प्रस्तुत कर सकेंगे अपनी बात को साबित करने के लिए काफी सारे प्रशन कि adultery में consider क्यों नहीं होगा देखिए adultery में इस वज़ा से consider व्याभिचार हिंदी में कहते हैं अगर ये adultery में consider करेंगे तो उसकी एक सबसे बड़ी requirement होती है physical relation physical relation मतलब मान लेजे कि मेरा किसी और के साथ adulterious relationship है व्यभिचार का संबंध है तो ये साबित करने के लिए मुझे किसी और लड़की के साथ में ये साबित करना पड़ेगा कि शारेरिक संबंध बने हैं हम लोग के बीच में जो penetration है sexual relation है वो हुआ है अगर वो नहीं हुआ है तो it cannot be considered in adultery और इसे फिर तलाक का अधार नहीं लिया जा सकेगा लेकिन अगर कुछ ऐसी conversation जहां पर ये proof हो सके या साबित हो सके या hotels के कुछ record या जहां पर रुके बहां पर आस पडोस में रहने वाले लोग justify कर सके गवाही दे सके बता सके तो इस condition पर ये साबित हो जाए हैं तो उसे consider किया जा सकेगा adultery में लेकिन अगर वो शारी एक संबंद नहीं है मेर conversation मतलब कि बातचीते हो रही है किसमें whatsapp पे facebook पे instagram में social media के किसी भी platform पे या mobile phone से तो उसे ये नहीं कहा जाएगा कि it is adultery but yes it is a mental cruelty ground जिसके आधार पर लिया जा सकेगा तालाक तो ये बहुत clear रहना चाहिए कि अगर आपका पती या पत्नी बाचीत कर रहा है तो भी वो तलाक का आधार है आप अगर पुसीड करना चाहें तो आप कर सकते हैं लेकिन वो आपका mental cruelty में आएगा मानसिक प्रताड़ना में आएगा ना कि adultery व्यबचार के आधार बनेंगे आपके तलाक क इस बात को आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि उनके बीच में शारी एक संबंद नहीं बने और अगर आप justify कर सकें कि उनके बीच शारी एक संबंद बने हैं तो definitely it is to be considered as adultery जब आप court में साबित करेंगे आपको जानकारी कैसी लगी मुझे जरू comment box से mention किजेगा साथ ही कि किसी परिशानी के लिए करना चाहें बात इस वीडियो के description में detail link है जहां से direct appointment book करके आपकी और हमारी हो जाएगी बात मिलेंगे अगले वीडियो में दब तक के लिए स्वास्त और सुरक्षित रहें